कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनुंदर और मेरे चैनल एंबी स्पीक्स पे आप सभी लोगों का महस्वालत हैं बीजेपी के लिए महाराष्ट की स्यासत हमेशा से बहुत इंपॉर्टन रही है और अग महाराष्ट की स्यासत में फिलाल केंद्रिय मंतरी नितिन गटकरी को संसदिये बोर्ट से हटाए जाने के बाद एक और जर्चा शुरू हो गई है कुछ लोग इसे गटकरी के राजनीतिक पतन की शुरूआत कह रहे हैं तो वहीं कुछ एक्सपर्स ये भी कह रहे हैं कि गटकरी के बढ़ते कद पर कैची लगाने के लिए ऐसा किया है जाने कि उनके पर जो है वो कतन्य के लिए ऐसा किया है इस वज़े से उन्हें समीति से बाहर किया है जबकि महराश्च के बिज़िपी नेता परमजुदा उपुमुक मंतरी दिवेंद्र पढणवीस को ये जगा दी गई है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दोनों ही नेता विदर्व से आते हैं दोनों ही माराठी ब्राह्मन हैं और साथ ही दोनों ही संग यानि कि RSS परिवार से उनकी नज़दे क्या रही है गटकड़ी को इस तरह से नजर अंदास की जाने की वज़ए तलासने के लिए क्या-क्या चीज़े सामने आई हैं ये मैं आपसी शेयर करना चाहती हैं दोस्तों देखिए अगर देखा जाये तो फिलहाल महाराष्ट में पूर मुखमंत्री दिवंदर फर्णवीस का कद तेजी से बढ़ रहा है साथ ही उन्होंने बिहार और गोवा चुनाव में पार्टी के लिए काफी काम किया है पसीना बाहर है जिसका फायदा भी बीजेपी को हुआ इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि महाराष्ट में सर्तब परिभरतन का पूरा श्री दिवंदर फर्णवीस को जाता है जिसकी वज़े से आज राज में शिंदे फर्णवीस सरकार का कठन हुआ ये एक संकेत भी हो सकता है कि आने वाले समय में देवंदर फर्णवीस को केंदी सरकार दिल्ली बुला ले और उन्हें एक बड़ा वाला प्रोफाइल कहिए कि एहम प्रोफाइलों से दे कुछ साल पहले भी इस तरह की सर्चाएं हुई थी कि दिवंदर फर्णवीस को दिल्ली बुला जा सकता है लेकिन ऐसा हो नहीं सकता था हलाकि तब ये बातें सिरफ अवाएं थी लेकिन अब ये अटकलें फिर से जोर पकड़ रही है अब ये ज़्यादा संभवना नज़त आ रही है कि आने वाले दिनों में फर्णवीस को दिल्ली बुला जा सकता है गटकड़ी का कद केंदर और देश में तेजी से बढ़धा था आप इशारे समझिए मतलब और साथ ही गटकड़ी और फर्णवीस दोनों ही विधर्व से आते हैं इसके अलावा एकी छेत्र से दो निताओं को केंदरी जुनाव समित में लेना नेतिक रूप से ठीक नहीं होता वहीं फर्णवीस महाराष्ट बीजेपी के रिजल्ट देने वाले निता की रूप में जाने जाते हैं यानि कि मतलब वो काम करके दिखाते हैं साथ ही केंदर गटकरी को एक मैसेज भी देना साथ है क्योंकि बीते दिनों उनके कुछ बयान काफी चर्शाओं में रहें थे ये भी देखने की बात है कि ये कराजनिती भी हो सकती है जिसे महाराश से दिल्ली जाने की सूरत में देवेंद्रफन नवीस के विकल्प के तौर पे राजय में विजेपी के चंशेखर बावनकुले और सुधीर मुन गंटिवार या अशिश शेलार जैसे निताओं को पावर दी जाए हाला कि इस रेस में आशिश शेलार के शामिर होने की संभावनाएं काफी काफी कम है इसका उधारन खुद विनोत तावड़े है जिन्होंने महराष्ट की सियासत से पहले जिनने अलग कर दिया गया था और बाद में उन्हें केंद्र में एहम जिम्मेदारी दी गई थी उसी प्रकार पर्णवीस को पहले डिप्टी सियाम बनाया गया लेकिन अब उन्हें केंद्र चुनाव समीति में गटकरी को हटा कर उनकी जगा दे दी गई एक और बात कुछ दिन पहले तक नितिन गटकरी ने एक भाशन के दोड़ान ये बात कही थी कि अगर दिवंदर फर्नवीस दिल्ली जाते हैं तब माराष्ट बीजेपी में सियमपद के दावेदार के रूप में चंद शिकर बावन कुले को देखा जा सकता है ये महस एक इत्तिफाक नहीं हो सकता बीजेपी की ये परंपरा रही है की शान्त रहने वाले और बागावत नहीं करने वाले नेताओं को बाद में इनाम दे जाता है इसका उधारन खुद बावन कुले है जब पिछली बार उनका टिकेट काट दिया गया था तब भी उन्होंने कोई विरोध नहीं किया था कोई बैयानवाजी ने की थी वो पार्टी के साथ जुड़े रहते जैसे पहले काम कर रहते वैसे ही वो काम करते रहे है कि आज उन्हें परदेश हिकाही की जिम्मेदारी सहुपी गई है साथ ही उन्हें विदान परशद में भी भीजा गया है खास ये भी है कि ये रादनीति में चेक एंड बैलेंस वाला एक सीन दिखाई दे रहा है गटकरी को चेक दिया गया है जबकि फड़ नवीज को बैल करने की कोशिच की है इसके अलावा महराष्ट में फिलहाल फड़ नवीज को ज्यादा पावर इसलिए भी दी जा रहे है क्योंकि महराष्ट में बीजेपी खुद को 7% पावरफुल दिखाना चाहती है मजबूत करना चाहती है ताकि उन्हें किसी पे निर्भर ना रहना प करीभी होने का उन्हें फाइदा भी मिल सकता है यह बहुत बड़ा मैसेज है कि अगर वो आरेसे से जुड़े हुए तो जरूरी नहीं है कि उन्हें इसका फाइदा भी मिलेगा एंसीपी नेता क्लाइट क्राश्टो ने ट्वीट करके बीजेपी पे तंज कसते हुए कहा कि एकोशल राजनिता के तौर पे नितिन गटकरी का कद कई गुना बढ़ गया है बीजेपी के शिष्णेर ने लेने वाले निकाए से उनको भार रखना उनके घट्ते राजनितिक कद के संकेत के तौर पे देखा जा रहा है गटकरी के प्रतिद्वन दिमाने जाने वाले महा था कि कभी-कभी उनका मंद करता है कि बुरा निति छोड़ दें जीवन में और भी बहुत कुछ है करने के लिए उन्होंने इस बात पे खेट दी जताया था कि राजनिति आजकल समाजिक परिवर्तन के लिए साधन के बजाएं सत्ता में बने रहने पे जादा केम देता है तो ये जो उनका बयान था ये उनके लिए सही सावित नहीं हुआ उनका कट छोटा हो गया है खैर ये सब बातें आने वाले भविश्य में अभी बैटी हुई हैं कि क्या होगा लेकिन जो मुझे दिखाई दिया कि उन्हें इस तरीके से अमिन गटकरी को जिस तरीके से नज पुझकी देखिये दोनों ही नेता विदर्फ से आते हैं, दोनों ही मराटी हैं, ब्र앙μαन हैं, साती दोनों ही संग परिवार से काफी क्यारे से जुड़े हुए हैं, तो ऐसे में एक का कद कम क्यों किया गया, एक कुझकी क्यों किया गया हैं तो बीजेपी ने बहुत सोच समझ के ये कदम उठाया है और गटकरी की जगा फटनावीस्त को रखा गया है एक और बात है कि दोनों नागपूर से तालूग रखते हैं अब आने वाले दिनों में काफी कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएंगी दोस्तों आपको यह मेरा कंटेंट कैसा लगा आप मुझे मेरे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और अगर पहली बार मेरे चैनल पे आएं ता मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इ मुझे यह लगता है कि आप मेरे काम को पसंद कर रहे हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो मेरे जितने भी वीडियोस हैं सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगे तो आप दबा दीजिए बैल आइकन को और सब्सक्राइब कर दीजे मेरा चैनल अब इस बीक्स फिलाल इतना ही आप अपना और अबनोंगा ख्यार लखे जय ही जय भारत